आज हम चर्चा कर रहे हैं राजस्थान विश्वविद्यालय का BSc part two mathematics का पेपर न्यूमेरिकल एनालिसिस की। आज का अपना टॉपिक है numerical methods of solution of algebraic and trenscendental equations. बीजीय और अबीजीय समीकरणों के लिए संख्यात्मक विधियों से हल निकालना। पिछली क्लास में हमने बात की थी बाइसेक्शन विधि की। आज हम चर्चा कर रहे हैं रेगुलर फॉल्सी या फॉल्स पोजीशन मेथड और न्यूटन रैफसन मेथड की। रेगुलर फॉल्सी मेथड या फॉल्स पोजीशन मेथड पहले अपन डिस्कस करें। तो देखिए, मान लीजिए कि हमारे पास में एक इक्वेशन है f x is equal to zero. इसका जो रूट है, मूल है, वो लाई करता है interval x one x two के मध्य, such that f x one और एफ एक्स टू जो हैं दोनों ऑपोजिट साइन के हैं, यानी कि f x one into f x two is less than zero, ये नेगेटिव है। Product of f x one f x two अगर नेगेटिव है तो हम जानते हैं डेस्कार्टेस रूल ऑफ साइन के हिसाब से एक real root x one x two interval में लाई करेगा। तो अगर ऐसा है कि x one f x one f x two is less than zero, तो हमारे पास में एक अप्रॉक्सीमेशन आता है एक्स थ्री। एक्स थ्री हम लेते हैं यदि x one into f x two minus x two into f x one upon f x two minus f x one. तो ये जो पॉइंट एक्स थ्री आया, it is the point at which the line joining the points x one f x one and x two f x two cuts the x axis. जैसा कि हम इस फिगर में देख सकते हैं, पी और क्यू हमने दो पॉइंट लिए एक्स और वाई की जगह, यहाँ पर y is the function f x, तो पी आपका बिंदु है x one f x one और आपका क्यू बिंदु है x two comma f x two. तो अगर हमारे पास में इस कर्व पी क्यू को हमने ड्रॉ किया तो हम देख रहे हैं कि इस एक्स एक्सिस पर एक एक्स थ्री पॉइंट हमें मिला जो कि है x one into f x two minus x two into f x one upon f x two minus f x one के बराबर। तो पी और क्यू को ज्वाइन करने वाली रेखा के मध्य कहीं ये एक बिंदु हमें मिला। तो we shall check the root of the equation by evaluating f x three. हम क्या करेंगे, ये जो बिंदु एक्स थ्री हमने हमें मिला है, हम इससे फंक्शन, इस बिंदु पर फंक्शन का मान निकालेंगे। अब एफ एक्स थ्री का नेचर जो है कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, या वो साइन जो है एफ एक्स थ्री का एफ एक्स वन से मैच कर रहा है या एफ एक्स टू से, वो डिपेंड कर, डिसाइड करेगा कि हमारा root x one x three के मध्य है या एक्स थ्री एक्स टू के मध्य है। तो अगर हम ये देखें कि यह आइदर हमारा ये जो रूट है f x one f x three negative है अगर, या f x two f x three, उस हिसाब से रूट पी और क्यू के मध्य कहाँ पर लाई करेगा वो हमें डिसाइड करना होगा। तो इस प्रोसेस को हम जैसे ही हमें मिल गया एक पॉइंट एक्स थ्री से कि root x one x three के मध्य लाई कर रहा है या एक्स टू एक्स थ्री के मध्य, तो नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन हम लेंगे एक्स फोर। उसमें हम उसी पॉइंट को लेंगे, पहला पॉइंट जहाँ पर दो, दो पॉइंट्स ऐसे हों कि फंक्शन का मान अलग-अलग साइन का हो, यानी कि आपका f x i f x j is less than zero, तो एक्स आई और एक्स जे के मध्य रूट लाई करेगा। तो हम इस तरह से सक्सेसिव अप्रोक्सीमेशंस करते जाएंगे और सक्सेसिव इटरेशन से हमें मिलेगा in general x n plus one is equal to x n minus one f x n minus x n x n minus one over f x n minus f x n minus one. या हम इसको री अरेंज करके लिख सकते हैं, तो x n minus x n minus x n minus one into f x n over f x n minus f x n minus one. X n minus points का difference into f x n over difference of the functions at the two points x n and x n minus one. Provided यहाँ पर हम हर पॉइंट पे जो अप्रोक्सीमेशंस कर रहे हैं हर इटरेशन के समय हम ये चेक करते जाएं कि f x n minus one f x n is less than zero, यानी कि f x n minus one और एफ एक्स एन पे फंक्शन का मान अलग अलग साइन का होना आवश्यक है। ये मेथड कहलाता है हमारा मेथड ऑफ फॉल्स पोजीशन। इसको हम देख सकते हैं यहाँ पे ज्योमेट्रिकली हम इस फिगर को देख रहे हैं, पी क्यू कर्व है, इस पर हम पहला अप्रोक्सीमेशन लेते हैं तो जहाँ पर आपका पी और क्यू के ये एक्स वन एक्स टू ये हो गया आपका एक्स थ्री, इस पॉइंट पे जहाँ पे एक्स एक्सिस को काट रहा है। फिर हमने ये अगर आपका एफ एक्स थ्री और एफ एक्स टू जो हमने इनिशियली लिया, एफ एक्स टू जो इनिशियली लिया था, तो अगर एक्स थ्री और एक्स टू के मध्य रूट लाई करेगा तो फिर हम नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन लेंगे जो सेकंड अप्रोक्सीमेशन अपने को दिख रहा है, एंड सो ऑन। इस तरह से जहाँ पर ये कर्व को आपका ये कर्व जहाँ पर एक्स एक्सिस को काटेगा वो एग्जैक्ट पॉइंट होगा रूट का। एक एग्जाम्पल के द्वारा इस मेथड को समझ सकते हैं। मान लीजिए आपको रू-, रूट निकालना है, real root of the equation x cube minus two x minus five is equal to zero. तो यहाँ हम इसको फंक्शन को एफ एक्स ले लें, x cube minus two x minus five. अब क्या करना है कि हमें इसका रूट निकालना है, तो हम पहले इसको अप्रॉक्सीमेट कर लेते हैं कि इसका इनिशियल मान रूट का हम हिट एंड ट्रायल विधि से अज्यूम कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि ये जो रूट है, क्योंकि फ़ंक्शन है x minus x cube minus two x minus five, x को नेगेटिव वैल्यू दे सकते हैं हम, यहाँ पर दिख रहा है। तो x को जैसे ही हमने नेगेटिव वैल्यू दी, मान लीजिए टू दी, तो हमारा एफ टू जो आ रहा है वो माइनस वन आ रहा है और थ्री देते ही पॉजिटिव हो जाएगा। तो हम अज्यूम करते हैं कि root lies between two and three, क्योंकि हम यहाँ देख रहे हैं f two minus one, f three sixteen है। So root lies between two and three. तो फर्स्ट पोजीशन मेथड से हम पहला अप्रोक्सीमेशन लेंगे। पहले अप्रोक्सीमेशन में हमें क्या लेना होगा, n is equal to two, x one को टू, एक्स टू को थ्री। तो इससे हमारे पास में एफ एक्स वन तो और एफ एक्स टू तो निकले हुए हैं ही, एक्स थ्री आ गया, एक्स थ्री आ गया, x two minus x two minus x one into f x two over f x two minus x one. तो इसको सिंप्लीफाई करें, three minus three minus two into sixteen over sixteen minus minus one, तो ये हो गया three minus sixteen over sixteen plus one seventeen, तो ये हो गया three minus point nine four one one. इसको सिंप्लीफाई किया तो आता है two point zero five nine. अब क्या करेंगे हम, फंक्शन का मान इस बिंदु पर चेक करेंगे, किस पर, टू पॉइंट ज़ीरो फाइव नाइन पर। अब यहाँ पर हमने जब F two point zero five nine पर निकाला तो एफ एक्स थ्री जो आ रहा है ये आ रहा है negative, minus of zero point three eight nine. Two पर भी नेगेटिव था, टू पॉइंट ज़ीरो फाइव नाइन पर भी नेगेटिव है, यानी कि और थ्री पे पॉजिटिव है। इसका मतलब root lies between two point zero five nine two three and three. अब हम करेंगे सेकंड अप्रोक्सीमेशन, एन को थ्री लेंगे, एक्स टू को two point zero five nine, f x two हमारा निकाल लिया हमने point two point minus sorry zero point three eight nine, f x three जो है वो सिक्सटीन निकला हुआ है, तो एक्स फोर आ जाएगा। इसी तरह से एक्स फोर को जब सिंप्लीफाई किया तो आ रहा है two point zero eight one four. इस पर फिर फंक्शन का मान चेक करते हैं, चेक करते हैं तो ये फिर से नेगेटिव आता है, यानी कि रूट जो है वो two point zero eight one four और थ्री के मध्य लाई करेगा। फिर नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन लेंगे, उसमें एन को फोर के लिए आपका एक्स थ्री लेंगे हम two point zero eight one four और एक्स फोर जो होगा वो हो जाएगा थ्री। फिर हम एक्स फाइव निकालेंगे, x four minus x four minus x three over f x four minus f x three से, तो ये सिंप्लीफाई करने पर आता है two point zero eight nine seven. अब two point zero nine eight seven आ गया, तो ये हम देख रहे हैं आपका जो वैल्यू आ रही है two point zero five, two point zero eight one, two point zero eight nine seven, अलग तीन जो अप्रोक्सीमेशन हमने यहाँ पे लिए उसमें वैल्यू आपकी जो है दो सक्सेसिव अप्रोक्सीमेशन में दो डिग्री की एक्यूरेसी तक आ चुकी है।
जो आपका सेकंड अप्रॉक्सीमेशन था two point zero eight four one four और third approximation two point zero eight nine seven, यानी कि हम चाहें तो एक अप्रॉक्सीमेशन और ले लें और अगर हमें दो डिग्री की एक्यूरेसी बहुत है तो हमारा ये रियल रूट हो जाएगा two point zero eight nine seven. इस पर फंक्शन का मान चेक कर सकते हैं, करीब करीब ज़ीरो के बराबर आएगा। फिर हम बात कर रहे हैं इटरेटिव मेथड की। इटरेशन मेथड में क्या होता है, मान लेते हैं हम कि जो दी हुई इक्वेशन है वो f x is equal to zero है, तो इस इक्वेशन को हम एक्सप्रेस करते हैं as x is equal to phi x, x is equal to some other function of phi x. इस तरह से हम इस फंक्शन को, इक्वेशन को रिप्रेजेंट करें और मान लेते हैं कि एक्स ज़ीरो इसका फर्स्ट अप्रॉक्सीमेशन है जो सोल्यूशन हम equation x is equal to phi x का निकाल रहे हैं। तो नेक्स्ट अप्रॉक्सीमेशन जो होगा वो हो जाएगा x one is equal to phi x zero. फिर हम क्या करेंगे, x को एक्स वन रख देंगे फाइव एक्स में, तो नेक्स्ट अप्रॉक्सीमेशन क्या हो जाएगा x two is equal to phi x one. इसी तरह से हम आगे बढ़ते हुए सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशंस लेते जाएं तो एक्स थ्री हो जाएगा phi x two, x four हो जाएगा phi x three and so on. Nth approximation x n जो आएगा वो हो जाएगा phi x n minus one. तो क्या होगा कि एक सीक्वेंस हमें एक्स एन का मिलेगा ऑफ सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशंस और हम देखेंगे कि this converges to the desired root. छः से सात जब हम अप्रॉक्सीमेशंस ले लेंगे तो हम देखेंगे कि जो रूट है वो कन्वर्ज हो जाएगा एक्चुअल वैल्यू की ओर। जैसे फॉर एग्जांपल इस मेथड को हम एक एग्जांपल द्वारा आसानी से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपकी इक्वेशन है x cube plus x square minus one is equal to zero. तो अब हमें इस इक्वेशन को रीराइट करके किस फॉर्म में जमाना है कि x is equal to phi x. तो पहले तो हम x की टर्म्स को एक तरफ करें तो x cube plus x square is equal to one आता है। एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो x plus x plus one is equal to one आ रहा है। अब इसको रीअरेंज करते हैं तो x square is equal to one over one plus x, तो x का मान x is equal to phi x में जमनी है तो हम इसको स्क्वायर रूट ले लेंगे तो x is equal to plus minus one over root one plus x. पर हमें आपका जो रूट है वो मान लीजिए हमने ऊपर देखा है कि जो फंक्शन का मान है ज़ीरो पर नेगेटिव है और वन पर पॉजिटिव है, यानी कि हम माइनस वन और वन के बीच का रूट निकालना चाह रहे हैं यहाँ पर, सॉरी ज़ीरो और वन का। तो ज़ीरो और वन के लिए हमारा x जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा, तो हम x को मान लेंगे one over root one plus x. तो ये फंक्शन आपका जो है f x is equal to zero, ये रीराइट कर लिया हमने किस फॉर्म में, फाइव एक्स F x is equal to phi x के रूप में, sorry x is equal to phi x के रूप में। तो ये हो गया आपका phi x is equal to one over root one plus x. इससे हम फाइव डैश एक्स निकालते हैं, ये हम देखने के लिए कि इटरेटिव मेथड अप्लाई होता है या नहीं। तो phi dash x is equal to minus one over two one plus x root three by two, इसका मॉड्यूलस लेते हैं तो ये आता है लेस देन वन। अगर modulus for all x less than one, अगर मॉड्यूलस लेस देन वन आता है तो इटरेशन मेथड अप्लीकेबल होगा। तो ये आ गया हमारा less than one, so this method can be applied. तो root lies between zero and one, तो हमने क्या किया, सबसे पहला अप्रोक्सीमेशन ले लिया ज़ीरो पॉइंट फाइव, ज़ीरो और वन का मीन ले लिया हमने, एक्स ज़ीरो को ले लिया से ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो x one is equal to five x zero जब लिखा तो ये हो जाएगा one over root one plus zero point five, इसको इवेल्यूट किया तो zero point eight one six four nine. फिर क्या करेंगे नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन में x two is equal to five x one, जो हमने एक्स वन निकाला उसको रखा और इवेल्युएट किया one over root one plus zero point eight one six four nine का मान, ये आता है zero point seven four one nine six. अब क्या करेंगे नेक्स्ट इटरेशन में एक्स थ्री को एफ एक्स टू लिया, सॉरी फाइव एक्स टू, और इसमें मान रखने पर यह आता है point seven five seven six. फिर x fourth is equal to fourth approximation x four is equal to five x three, evaluate करने पर आया zero point seven five four two seven. तो अभी तक हमारी सिर्फ एक डिग्री की एक्यूरेसी चल रही है इसमें, दो डिग्री की। अब हम इसको आगे बढ़ाएं, x five is equal to five x four point seven five five zero zero, फिर एक्स थ्री लिया फाइव एक्स फाइव, ये आ गया point seven five four eight five, दो डिग्री की एक्यूरेसी चल रही है। X seven is equal to five six one point zero seven five four eight eight, फिर x eight five x seven. अगर दो डिग्री की एक्यूरेसी डिजायर्ड है जब तो हम यहाँ रुक सकते हैं सिक्स्थ अप्रोक्सीमेशन पर, पर अगर हमारे को तीन डिग्री की एक्यूरेसी चाहिए तो हमें चेक करना होगा सेवन फाइव फोर एट, तो हम यहाँ पर रुक सकते हैं, और चाहो तो आप एक और अप्रोक्सीमेशन ले सकते हो। तो डिज़ायर्ड रूट आपका निकल गया zero point seven five four eight seven. तो इस तरह से हम इटरेशन मेथड से आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। बेसिक यहाँ पर इम्पोर्टेंस ये है कि हमें देखना है इटरेशन मेथड तभी एप्लीकेबल होगा जब आपकी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि modulus phi dash x is less than one. अगर है तो हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। फिर आते हैं हम न्यूटन रेप्सन विधि पर। न्यूटन रेप्सन मेथड क्या कहता है, इसमें हम क्या करते हैं कि मान लेते हैं कि एक्स जीरो एक approximate value of the root, real root है xi of the equation f x is equal to zero and difference of the real value from x zero be h.
X zero approximate value है, जाई आपका रियल रूट है function f x is equal to zero equation का, और जो रियल वैल्यू जो है इसका difference from x zero h मान लेते हैं, यानी कि जो आपका रियल रूट है जाई वो क्या हो जाएगा एक्स ज़ीरो प्लस एच के बराबर। अब जाई जो है ये आपका is a root of the equation f x is equal to zero, इसका मतलब ये इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, यानी f xi will be equal to zero. अब एफ जाई जो है, जाई आपने मान लिया एक्स ज़ीरो प्लस एच है, तो f xi is equal to zero जो है की जगह हम ले सकते हैं f x zero plus h is equal to zero. इसको अगर हम टेलर सीरीज से एक्सपेंड करें तो हमारे को मिलता है f x zero plus h जो है बराबर f x zero plus h f dash x zero plus h square by factorial two f double dash x zero and so on is equal to zero. अब क्योंकि एच जो है नेग्लिजिबल अमाउंट है टेंडिंग टू ज़ीरो, तो हम क्या कर सकते हैं सेकंड और हायर पावर्स जो है उनको हम एच की जो सेकंड और हायर पावर्स है उनको निगलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारा f x zero plus h जो आ रहा है f x zero plus h f dash x zero हो जाएगा, यानी कि f x zero plus h f dash x zero is equal to zero. इससे हमारा एच निकल जाएगा, h will be equal to minus f x zero over f dash x zero provided f dash x zero is not equal to zero. So if we now consider that the root is x one, तो एक्स वन क्या आ जाएगा, रियल रूट जाई था, xi is equal to x zero plus h था, एच का मान हमने निकाल लिया, तो आपका जो रूट जो है अप्रोक्सीमेशन रूट का क्या हो जाएगा, एक्स वन जो है वो हो जाएगा एक्स ज़ीरो प्लस एच, यानी कि x zero minus f x zero over f dash x zero. So now taking x in place of x0 using h2 for the next approximation, we get h2 will be minus fx1 over f dash x1. तो x2 जो हो जाएगा वो हो जाएगा x1 plus h2, यानी कि x1 minus fx1 over f dash x1. Similarly next, next approximation of the root अगर x3, x4 and so on लेते जाएं तो हमारा x3 हो जाएगा x2 minus fx1 over f dash x2, so on. Xn plus 1 will be equal to xn minus fxn over f dash xn. ये आपका रिक्वायर्ड न्यूटन रेफसन फार्मूला हो गया। इसको भी हम एक एग्जांपल के द्वारा समझ सकते हैं कि मान लीजिए हमारी इक्वेशन दी हुई है x four minus x minus ten is equal to zero और x is equal to two के के नियर आपको न्यूटन रेफसन विधि से रूट निकालना है। तो हम क्या करें, हमारे पास में इक्वेशन जो दे रखी है वो है x four minus x minus ten is equal to zero, यानी कि यहाँ पर एफ एक्स जो है वो है x four minus x minus ten. हमें न्यूटन रेफसन विधि में एफ डैश चाहिए तो हम एक्स एन तो ले लेंगे, एक्स की जगह एक्स एन लिख देंगे, एक्स एन की power four minus x n minus ten, और एफ डैश एक्स एन निकालने के लिए एफ डैश एक्स चाहिए, f dash x by differentiating f x हमारे पास में आ जाता है f dash x four x cube minus one. तो अब न्यूटन रेफसन विधि जो है उससे हम इसका जनरल फार्मूला जो है x n plus one is equal to x n minus f x n over f dash x n में हम लें तो पहला आपका हो जाएगा एक्स एन प्लस वन में फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एक्स वन जो है वो है आपका नियर टू टू बोल रहा है, यानी कि एक्स ज़ीरो जो है आपका एक्स एन जो है वो हो जाएगा एक्स टू, और तो x two minus excuse me f x two over f dash x two. तो यहाँ पर हम वैल्यू लिख सकते हैं। फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन एक्स वन क्या हो जाएगा, थ्री एक्स ज़ीरो की पावर फोर और plus ten over four x zero square minus one, इसमें एक्स ज़ीरो की जगह टू रख दिया तो ये सिंप्लीफाई करने पे आता है one point eight seven one. फिर सेकंड अप्रोक्सीमेशन में क्या करेंगे, ये आपका एक्स वन हो जाएगा तो एक्स टू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स वन की power four plus ten over four x one cube minus one, x one की जगह यहाँ पर वन पॉइंट एट सेवन रख के सिंप्लीफाई किया तो एक्स टू निकल के आता है one point eight five six, one point eight seven, one point eight five, एक अप्रोक्सीमेशन और ले सकते हैं। एक्स थ्री उसमें वन पॉइंट एट फाइव सिक्स ले लेंगे अपन एक्स का मान, तो ये सिंप्लीफाई करने पे आता है one point eight five six, यानी कि एक्स टू एक्स थ्री तीन डिग्री तक सेम आपकी डिज़ायर्ड वैल्यूज़ हैं डेसिमल के बाद, तो ये आपका रिक्वायर्ड रूट हो जाएगा वन पॉइंट एट फाइव सिक्स। तो इस तरह से हम किसी भी algebraic या trenscendental इक्वेशंस को अलग-अलग विधियों से सॉल्व कर सकते हैं, जैसा बाइसेक्शन, इटरेशन, रेगुलर फाल्सी या न्यूटन रैफसन विधि से।